ये खबर प्रसारित की जा रही है कि मुझे कोरोना संक्रमण हो चुका है, जो कि सरासर बेबुनियाद है और झूठी खबर है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9.
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद नसीरुद्दीन चिश्ती, जानशीन दीवान सैयद ज़ैनुल आबिदीन अली ख़ान, इस वीडियो के ज़रिए आप लोगों के सामने इसलिए आया हूँ कि मुझे अभी काफ़ी मैसेजेस और कॉल आ रहे हैं कि मीडिया में ये खबर प्रसारित की जा रही है कि मुझे कोरोना संक्रमण हो चुका है, जो कि सरासर बेबुनियाद है और झूठी खबर है। दिल्ली से जो मुझे यहाँ से जानकारी मिली है प्रशासन के ज़रिए कि एक लिस्ट आई है कि 14, 15 और 16 मार्च को अजमेर से जिन जिन लोगों ने दिल्ली विज़िट करी है उनकी स्क्रीनिंग कराई जाए और जांच कराई जाए अगर ज़रूरत पड़ती है तो। जब प्रशासन ने हमसे कांटेक्ट किया यहाँ पर, तो हमें, जिसमें मेरा नाम नहीं है लिस्ट में, जो लिस्ट मेरे पास आई है उसमें मेरे कज़न ब्रदर का नाम है और मेरे करीबी दोस्त है उनका नाम है। लेकिन जब प्रशासन का फ़ोन उनके पास आया तो मैंने आगे होकर अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए उनको ये इत्तला दी कि नहीं, इस इस तारीख में मैं भी दिल्ली में उनके साथ था, क्योंकि 15 मार्च को हमारा माननीय गृह मंत्री जी से अपॉइंटमेंट था और 15 मार्च को मैं माननीय गृह मंत्री जी से मिलने दिल्ली गया था और 15 मार्च को सुबह ही मैं दिल्ली पहुंचा था, दोपहर में मंत्री जी से मिला था और शाम को वहां से अजमेर के लिए रवाना हो गया था। लेकिन अभी मुझे जो मालूम हुआ है कि मेडिकल गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ये है कि जो जो भी वहाँ पर दिल्ली विज़िट करके आए हैं उनको एक बार स्क्रीनिंग करा लेनी चाहिए और स्क्रीनिंग अगर पॉजिटिव आती है तो आगे की जो भी स्टेप के हिसाब से जांच है वो जांच करानी चाहिए। जिसके हिसाब से मुझे यहाँ पर आज बताया गया तो मैं भी आगे होके गया कि साहब मैं भी दिल्ली गया था, मेरी भी जांच करें। उसकी जांच के लिए जब मैं यहाँ से वहाँ पहुँचा तो मेरी स्क्रीनिंग की गई और स्क्रीनिंग करने के बाद में मुझे ये कहा गया कि आपके सिम्टम्स भी नहीं है, आप नॉर्मल हैं, लेकिन फिर भी एहतियातन और जो गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आपको ऑलरेडी 17-18 दिन हो चुके हैं दिल्ली से आए हुए, लेकिन फिर भी अगर 10-12 दिन आप और एहतियात बरतें और घर में रहें तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैंने उनकी एडवाइस मानते हुए मैं वापस अपने घर आया हूँ और अभी मेरे घर पे आने के बाद में भी दरगाह जो पुलिस है, प्रशासन है, उन्होंने वापस एक डॉक्टर को और भेजा मेरे लिए कंफर्मेशन के लिए और वो डॉक्टर मेरी अभी अभी स्क्रीनिंग करके दोबारा गए हैं। उनकी स्क्रीनिंग में भी नॉर्मल आया है और स्क्रीनिंग में भी नॉर्मल आने के बाद में उनकी भी एडवाइस यही रही है कि आप होम क्वारंटाइन हो जाएँ, ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी 17 दिन तो जा चुके हैं, लेकिन 10-12 दिन और आप एहतियातन अपने आप को लोगों से दूर रखें।
तो मैं तमाम मीडिया बंधु को, तमाम लोगों को ये इतला देना चाहता हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि मैं पॉजिटिव, मेरा पॉजिटिव कोई रिपोर्ट नहीं आई है, सब नॉर्मल है, मेरी स्क्रीनिंग भी नॉर्मल आई है, जो खबरें चलाई गई हैं वो झूठी हैं। लेकिन मैं फिर भी लोगों से अपील करता हूँ, जैसे मैं आज आगे होके गया हूँ तो तमाम लोगों से और ख़ासतौर से मरकज़ के लोगों से मैं अपील करता हूँ कि जहाँ जहाँ पर भी आपके लिंक आके, जहाँ जहाँ पर भी आपके कैरियर पहुँचे हैं इस बीमारी को लेके, प्लीज़ उनको फाइंड आउट करके बताएं ताकि ये बीमारी को रोका जा सके और हुकूमत जो इंतजाम कर रही है, प्रशासन जो मेहनत कर रहा है, नर्सें डॉक्टर जो मेहनत कर रहे हैं, वो ज़ाया ना जाए। इसलिए जो जो लोग अगर अपने आप में सिम्टम्स इस तरह के देखते हैं तो आगे होके जाएँ और चेकअप कराएं और अल्लाह ताला ने चाहा तो हम तमाम लोग हिंदुस्तानी इस बीमारी से बचेंगे और अल्लाह ताला इस बीमारी से हम लोग जीतेंगे इंशाअल्लाह। खुदा हाफिज़।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत, तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।